गुड मॉर्निंग एवरीवन दोस्तों, आज है September 18 2023 और हम लोग करेंगे The Hindu Newspaper के एनालिसिस। मेरा नाम है सितेंद्र चौधरी और आज हम लोग क्या-क्या करने वाले हैं। देखिए, आज हम लोग कुछ करने वाले हैं। एक क्वेश्चन है जो किसी स्टूडेंट ने ही मुझे भेजा था, जो इस बार एग्जाम में आया है, तो उसके बारे में बात कर सकते हैं। और इससे हम लोग देखेंगे कि डीएनए यानी कि जो Daily Newspaper Analysis है वो आपके लिए क्यों इंपॉर्टेंट है। जो एक नया टॉपिक है थोड़ा सा, एक ये नई योजना जो है गवर्नमेंट ने उसको लॉन्च किया है, विश्वकर्मा योजना, ये हम लोगों ने पिछले वीक भी किया था, तो थोड़ा इसको देखने वाले हैं। आ, चीता जो प्रोजेक्ट है उसको एक साल हो चुका है, क्योंकि लास्ट ईयर हमारे प्राइम मिनिस्टर की you know birth birthday के ऊपर उसको लॉन्च किया गया था, तो उसके बारे में बात करेंगे। एक साल हो चुका है, क्या क्या प्रोग्रेस चल रही है, क्या स्टेटस है, क्यों चीता की डेथ हो रही है, क्या उसे सीखना चाहिए, थोड़ा सा इसके बारे में हम लोग बात कर सकते हैं रिवीजन के तौर पे। अदरवाइज चीता प्रोजेक्ट चीता के बारे में हम लोग बहुत आर्टिकल लिख चुके हैं और आज आपको सेल्फ स्टडी के लिए भी मैंने अच्छा खासा कंटेंट यहाँ पे दिया हुआ है। उसके अलावा जो ओटीटी प्लेटफॉर्म्स है जैसे WhatsApp वगैरह, सिग्नल, ट्विटर वगैरह, इनको रेगुलेट करने की बात चल रही है, तो उसके बारे में बात करेंगे। UNESCO वर्ल्ड हेरिटेज साइट के अंदर इंडिया की एक नई हेरिटेज साइट मतलब साइट को यहाँ पे लिस्ट के अंदर इंक्लूड किया गया है, तो सबको बधाई हो, उसके बारे में बात करेंगे। उसके अलावा छोटा सा एक आर्टिकल है एडिटोरियल के तौर पे जो हम लोग देखने वाले हैं इंडिया के हेल्थ इंफ्रास्ट्रक्चर के बारे में। लेकिन देखिए एक क्वेश्चन देखते हैं जो इस बार एग्जाम में आया है, आपने भी देखा होगा इसको जीएस पेपर 1 से। अगर किसी ने नहीं देखा है, अगर आप UPSC की तैयारी कर रहे हो तो यहाँ पे काफी कुछ मिस कर रहे हो। स्टूडेंट क्या करते हैं जनरली, हम लोग ने देखा है एस्पिरेंट जब नए नए एग्जाम की तैयारी करने के लिए आते हैं, हम लोग कंटेंट के ऊपर खूब फोकस करते हैं, पढ़ते रहते हैं, क्लासेस भी जाते हैं, खूब मेहनत कर रहे होते हैं, लेकिन जब पेपर आता है तो क्वेश्चंस को देखते नहीं है, कंटेंट को देखते नहीं है। वो भी जरूरी है, ये भी आपकी Preparation का ही इंटीग्रल पार्ट है, ये Preparation से अलग नहीं है। एनालिसिस करना प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस को एंड ऑल that Preparation का ही पार्ट है। तो कल एक स्टूडेंट ने, जो हमारी बहुत रेगुलर स्टूडेंट हैं, डीएनए भी देखती हैं और हमारे क्लासरूम का प्रोग्राम का पार्ट भी हैं, सैटरडे को Current Affairs की क्लासेस भी लेती हैं, तो उन्होंने कल मुझे भेजा थे, मुझे टाइम नहीं लगा था देखने का पूरा पेपर, यस, पर उन्होंने ये क्वेश्चन भेजा था, explain why suicide among young women is increasing in Indian society. अगर आप डीएनए रेगुलर देख रहे हैं तो आपको पता होगा ये टॉपिक हम लोगों ने अभी लास्ट वीक ही कवर किया था। मेरा यहाँ पे ये कहने का पर्पज नहीं है कि भैया तुम मेरा डीएनए देखो, हमारी प्रेप IAS पे आके हम लोग आपको टॉपिक कराते हैं जो UPSC के लिए आते हैं, आप कोई कहीं से भी कर सकते हो, सिर्फ हमने लोग नहीं, कई सारे लोगों ने इसको डेफिनेटली कवर किया होगा, दूसरे च-, जो चैनल्स ने भी, वो, वो यहाँ पे कंसर्न नहीं है। कंसर्न ये है कि डीएनए कितना इंपॉर्टेंट है, Daily Newspaper पढ़ना कितना इंपॉर्टेंट है। आप क्लियरली देख सकते हो, डायरेक्ट क्वेश्चंस आते हैं। ये टॉपिक हम लोगों ने लास्ट वीक ही किया था, मतलब एग्जाम से एक हफ्ते पहले वाले टॉपिक भी एग्जाम में आते हैं।
ये यहाँ पे इंपॉर्टेंट पॉइंट है। कुछ स्टूडेंट क्या होते हैं, 2 महीने पहले, 1 महीने पहले न्यूज़पेपर पढ़ना छोड़ देते हैं। ये क्वेश्चन आपको क्या बता रहा है, कह रहा है बेटा मत छोड़िए, एक हफ्ते पहले से भी न्यूज़पेपर से क्वेश्चंस आते हैं। ये उसका जीता जाता एग्जाम्पल है। Explain why suicide young women in is increasing in Indian society. Suicide as a topic हम लोगों ने काफी डिटेल में डिस्कशन किया था, उसके लीगल एस्पेक्ट भी हम लोगों ने कवर किए थे, उसका हिस्टोरिकल एस्पेक्ट भी कवर किया था, इवन उसका हम लोगों ने जीएस पेपर 4 के पर्सपेक्टिव से फिलोसॉफिकल एस्पेक्ट भी हम लोगों ने कवर किया था। Apart from that last week एक टैक्स सेक्शन हम लोगों ने कवर किया था, आप यहाँ पे क्लियरली देख भी सकते हो, अ, 11 सितंबर को ही किया था, आज 18 सितंबर ही है। सुसाइड्स ऑफ द हाउसवाइफ, इस टॉपिक में भी हम लोगों ने बताया था कि पर्टिकुलरली हाउस वाइफ्स के अंदर सुसाइड के रेट्स क्यों बढ़ रहे हैं और यंग वीमेन है उनकी एक्स-, उनके जो एस्पिरेशंस हैं वो फुलफिल नहीं हो रही हैं, क्योंकि यंग वीमेन में तो हाउस वाइफ भी आ गई ना। और जब यूथ की बात करते हैं तो वहां पे भी जो है यूथ में तो बॉयज और गर्ल्स दोनों ही आ गए हैं। तो ये टॉपिक हम लोगों ने काफी अच्छे से डिस्कशन किया था, यहाँ पे क्लियरली देख सकते हो, पूरा अच्छे से डिटेल में आपको समझाया था। मेरा पर्पज आपका ये टॉपिक करवाना नहीं है। रीजंस क्या-क्या थे सुसाइड होने के, देखिए क्या-क्या रीजंस होते हैं वो सब हम लोगों ने यहाँ पे कवर किए थे। ये topic do, do you think they, uh, taking one, so ये हम लोगों ने जीएस पेपर 4 के पर्सपेक्टिव से किया था, मोरालिटी के पर्सपेक्टिव से किया था। उसके अलावा यहाँ पे देखिए why there is high suicide rates among young youth. अब इस यूथ को आप जो है यंग वीमेन से कंपेयर, uh, जो है रिप्लेस कर दीजिए, आंसर बिल्कुल सेम टू सेम रहेगा जो इस बार 2023 में आया है। इतना ही नहीं, एज अ सुसाइड देखिए why do developed states in India also have the, क्या ये क्वेश्चन नहीं बन सकता था एग्जाम में? 110% यहाँ से इस आर्टिकल से क्वेश्चन आ सकता था कि डेवलप्ड स्टेट्स में इंडिया में सुसाइड रेट्स क्यों बढ़ रहे हैं। Opposite to the popular belief why there are more suicide cases in India from the developed states, ये आराम से क्वेश्चन बन सकता था। चलिए ये नहीं बना तो दूसरा क्वेश्चन बन गया, लेकिन क्वेश्चन सुसाइड वाले टॉपिक से आया है। क्या-क्या स्टेप हम लोग से ले सकते हैं। कोटा वाला भी टॉपिक हम लोगों ने किया था, आपको याद होगा, स्टूडेंट के, अ, जो स्टूडेंट के अंदर सुसाइड होता है, स्पेशली कोटा का एग्जांपल देके बहुत सारे आर्टिकल हम लोगों ने यहाँ पे किया था। तो ये टॉपिक्स, मेरा कहने का ये मतलब नहीं है कि भैया मेरा ही डीएनए देखिए यहाँ पे आपको जो है <laughs> जो है सॉल्यूशन मिलेगा जिंदगी दुनिया भर का, नहीं। मेरा पर्पज है डीएनए की इंपॉर्टेंस को समझिए, न्यूज़पेपर की रीडिंग की इंपॉर्टेंस को समझिए। The Hindu पढ़िए, इंडियन एक्सप्रेस पढ़िए, वो आपकी मर्जी है। मैं पर्सनली रिकमेंड करता हूँ The Hindu, जहां से ज्यादा क्वेश्चंस कवर होते हैं, बट वो आपकी मर्जी है, पढ़िए जरूर। न्यूज़पेपर डेली पढ़ना आपकी Preparation का बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट और इंटीग्रल पार्ट है। ये आपकी Preparation से बिल्कुल भी अलग नहीं है, ये आपके सिलेबस का पार्ट है। आपने क्लियरली देखा, 11 तारीख को हम लोगों ने टॉपिक किया था, 17 तारीख को आपके एग्जाम में क्वेश्चन आ गया। एक हफ्ते पहले का क्वेश्चन भी आता है, बार-बार रिपीट कर रहा हूं, बिल्कुल भी लेजी मत बनो, टॉपिक पढ़िए, समझिए और उसको जाके लिखिए। अब ये जरूरी नहीं है कि आपने इसके नोट्स बनाए हो तभी आप इसका आंसर लिख पाओगे। अगर आपने डिसेंट वे में उसको सुना है, एक बार आपने, आपने इसको पढ़ा है, एग्जाम में 4-5 पॉइंट आराम से लिख सकते हो। कुछ ना कुछ तो नंबर आपका आता ही है अगर आप कुछ टॉपिक के बारे में लिखते हो। और मैं मानता हूं कि जो बच्चा Prelims क्लियर करके आया है वहां पे, उसको ऑलरेडी टॉपिक के बारे में डिसेंट नॉलेज होती है। आप अपनी एग्जिस्टिंग नॉलेज के पर्सपेक्टिव से चीजों को अच्छे से लिख सकते हो। तो न्यूज़पेपर की इंपॉर्टेंस बहुत ज़्यादा है। जिन बच्चों को अभी भी लगता है कि आप न्यूज़पेपर, अ, को छोड़ दो तो चलेगा एंड ऑल that, नहीं चलेगा। कभी rare of the rare cases में हो सकता है कि आप न्यूज़पेपर को स्किप करें, अदरवाइज Daily Newspaper अपनी आदत बना लीजिए, ठीक है, बहुत इंपॉर्टेंट है। चलिए, committee to helping artisan says the PM unveiled 13,000 crore scheme. ये भी हम लोगों ने लास्ट वीक किया था, जिसमें हम लोगों ने विश्वकर्मा स्कीम के बारे में बताया था आपको। ये सरकार लॉन्च करने वाली है, जिसमें क्या रहने वाला है जी, 13,000 से लेके 15,000 करोड़ रुपीस गवर्नमेंट इन्वेस्ट करेगी। हालांकि 2-3 स्कीम और भी थी, एक लखपति दीदी वाली स्कीम थी और एक स्किल ट्रेनिंग वाली जो हम लोगों ने बात किया था। लखपति, अ, दीदी वाली स्कीम में क्या होता है, ये इंश्योर करना है कि जो वीमेन है उनको साल में कम से कम एक साल में 1 लाख की इनकम होनी चाहिए, राइट। विश्वकर्मा की योजना एक मेगा योजना थी जो बजट के अंदर भी अनाउंस की गई थी, जिसमें क्या रहता है, जो बार्बर्स, मेसन्स, गोल्ड स्मिथ, जो आर्टिशियंस हमारे होते हैं, इनकी लाइवलीहुड अपॉर्चुनिटी को इंक्रीज करना है, स्किल डेवलप करना है और मार्केट के साथ इनको इंटीग्रेट करना है, ताकि इनके जो प्रोफेशन की वैल्यू है वो बढ़े, वो डोमेस्टिक वे में भी बढ़े और इंटरनेशनली भी बढ़े। ये हम लोगों को करना था। तो इसके बारे में मैंने आपको पहले बता चुका हूँ, पुराना आर्टिकल है, ज़्यादा डिटेल में नहीं जाऊंगा। अगर आपको पढ़ना है तो आप इसको पढ़ सकते हो। बजट 2023 के अंदर इसको अनाउंस किया गया था, ठीक है। आ, विश्वकर्मा जयंती वाले दिन इसको किया गया था। लखपति दीदी के बारे में आपको बता चुका हूँ, जिसमें 1 लाख, और उसमें मतलब महिलाओं को ऐसे रोजगार देने हैं जैसे प्लम्बिंग का काम हो गया, मोमबत्ती बनाने का काम हो गया, एलईडी बल्ब मेकिंग हो गया, ड्रोन्स की रिपेयर करने का काम हो गया। इस तरह के काम दिए जाएंगे, सिखाए जाएंगे ताकि आपकी इनकम जो है बढ़ सके। ज्यादातर जो फोकस रहेगा वो S C, S T, other background, women, transgender, वहां पे रहने वाला है। तो ये थोड़ा सा आप देख सकते हो। अब यहाँ से भी एग्जाम में क्वेश्चन आ सकता है। देखिए डायरेक्ट इस आर्टिकल से क्वेश्चन आएगा, आई डोंट थिंक सो, लेकिन यस ओवरऑल एम्प्लॉयमेंट के बारे में अगर क्वेश्चन आता है तो डेफिनेटली आप वहां पे विश्वकर्मा योजना के बारे में बात कर सकते हो। वीमेन एम्पावरमेंट के बारे में क्वेश्चन आता है, वहां पे भी आप इस एग्जांपल को डाल सकते हो। ट्रांसजेंडर के बारे में क्वेश्चन आता है, वहां से भी डाल सकते हो। इंक्रीजिंग इनकम के बारे में क्वेश्चन आता है, वहां पे भी डाल सकते हो। एक एग्जाम्पल आप कई जगह पे यूज कर सकते हो अगर आप थोड़े से अवेयर हो और थोड़ा सा चीजें आपको एनालिसिस करनी आती हैं। अदरवाइज स्टूडेंट क्या होते हैं, ढेर सारे एग्जाम्पल याद कर लेते हैं, हर चीज के लिए एक एग्जाम्पल, हर चीज के लिए नया एग्जाम्पल, जो कि पॉसिबल नहीं हो पाता है। कोशिश करें आप एक एग्जाम्पल को जितनी मैक्सिमम जगह पे हो सके उसका यूज करें, लेकिन समझदारी के साथ, ठीक है जी।
तो भैया चीता प्रोजेक्ट को साल भर हो चुका है, तो इसकी एनालिसिस करना भी थोड़ा ज़रूरी है, राइट। देखिए चीता की जो बात करते हैं ना, तो चीता तो इंडिया में बहुत साल पहले एक्सटिंक्ट हो गया था, ये तो आपको पता ही है। और यहाँ पर बताता चलूँ, सेल्फ स्टडी के लिए मैंने खूब सारा कंटेंट आपको डाला हुआ है, ठीक है। जितना भी हम लोगों ने शायद चीता के लिए अब तक जितना कंटेंट बनाया है सब मैंने यहाँ पे ऐड कर दिया है, आपकी रिवीजन हो जाएगी, आप इसको थोड़ा सा पढ़ लें, इसकी हिस्ट्री, इसका प्रेजेंट, इसका फ्यूचर सब कुछ यहाँ पे मेंशन किया गया है। ये आपकी सेल्फ स्टडी के लिए है। डिसेंट कंटेंट बना हुआ है, बढ़िया जबरदस्त, ठीक है, Kuno national park and all that. अब हमेशा ही UPSC में स्कोप रहता है कुछ ना कुछ पॉजिटिव ऐड करने का, कुछ ना कुछ एक्स्ट्रा पॉइंट ऐड करने का। तो ये जब आर्टिकल फ्यूचर में और आएंगे इसके बारे में कुछ ना कुछ हम इसके अंदर अपग्रेडेशन करते रहेंगे, बट फिलहाल आपकी सेल्फ स्टडी के लिए मैंने डाला है। जहां तक चीता प्रोजेक्ट की बात आई, नो वेरी वेल, चीता प्रोजेक्ट हम लोगों ने लॉन्च किया था बड़ा जोरों शोरों से। आज जिस तरह से प्रोजेक्ट टाइगर हम लोगों ने लॉन्च किया था, उसी के ऊपर बेस हम लोगों ने प्रोजेक्ट चीता भी चलाया था। अब प्रोजेक्ट चीता चलाया क्यों गया भैया? जब एक चीज आपके देश से एक्सटिंक्ट हो चुकी है, 1952 में एक्सटिंक्ट हो चुका है चीता ऑफिशियल तौर पे, तो उसको दोबारा क्यों लेके आना? हमारे यहाँ पे जो ऑलरेडी जो एग्जिस्टिंग स्पीसीज हैं आ, उनकी तो कंजर्वेशन हमसे ढंग से हो नहीं रही है, आप नया स्पीसीज क्यों इंक्लूड कर रहे हो? तो जब ये सवाल सरकार से पूछा गया, एक्सपर्ट से पूछा गया, तो उन्होंने कहा देखिए इसका एक कई सारे रीजंस हैं, हम क्यों चीता को लेके आना चाहते हैं। पहली बात यह है कि चीता का जो फंक्शनल रोल है, जो हमारे इकोसिस्टम के अंदर हुआ करता था एज अ टॉप प्रीडेटर, हम उसको एस्टेब्लिश करना चाहते हैं। दूसरी बात, हिस्टोरिकली देखा जाए तो इंडिया, पाकिस्तान, नेपाल, बांग्लादेश, इस जगह पूरी जगह पे चीता पाया जाता था। तो उसके हिस्टोरिकल रेंज में जहां पे वो पाया जाता था वहां पे हम उसको इंट्रोड्यूस करना चाहते हैं। और ग्लोबल कंजर्वेशन, हम लोग यहाँ सिर्फ इंडिया की बात नहीं कर रहे हैं, ग्लोबल चीता की कंजर्वेशन करने के लिए भी इस तरह के प्रोजेक्ट जरूरी होते हैं। इंडिया की खास बात क्या है, हम यहाँ पे चीता की एक फ्री रेंजिंग पॉपुलेशन एस्टेब्लिश करना चाहते हैं। जैसे हमारे यहाँ पे फ्री रेंजिंग टाइगर पॉपुलेशन है। फ्री रेंजिंग का मतलब होता है कि हम उसको एनक्लोजर में नहीं रखते हैं, उसको खुले ओपन जंगल में रखते हैं, without any closure, without any enclosures, open रखते हैं उसको। और अलग-अलग चीता हम, हम लोग क्या करेंगे, ऐसे कॉरिडोर बनाएंगे ताकि एक चीता दूसरे जगह से आराम से ट्रैवल कर सके। ये हमारा बेसिकली पर्पस था। अब जरूरी नहीं है कि हर चीज पर्पस फुलफिल हो, गलतियां हमसे भी हुई, सीखेंगे, आगे बढ़ेंगे। पहले तो हम लोगों ने क्या किया, टोटल 20 चीता हम लोगों ने इंट्रोड्यूस किए, जिसमें से 8 चीते जो है नामीबिया से आए, फिर 12 चीते जो है इधर उधर से आए, अफ्रीका से आए। 20 चीते हम लोगों ने इंट्रोड्यूस किए। अनफॉर्चुनेटली टोटल जो 6 एडल्ट चीताज हैं उनकी डेथ हो गई। फिर एक फीमेल चीता ने 4 छोटे-छोटे बच्चों को जन्म दिया, जिनमें से 3 बच्चों की डेथ हो गई और एक छोटा बेबी अभी जो है वो सर्वाइव कर रहा है। वो जंगल में नहीं है, उसको हैंड फीड किया जाता है बेसिकली। तो टोटल देखा जाए तो सिक्स प्लस थ्री नाइन चीता, जिनमें से 6 एडल्ट 3 बेबी कब्स की डेथ हो चुकी है, राइट। अभी जो हमारे पास बचे हुए चीता हैं, जिनमें से आप कह सकते हो 14 एडल्ट चीता हैं, क्या वो ओपन जंगल में है? ऑफ कोर्स नॉट। उनको सबको पकड़ लिया है हम लोगों ने, उनको एक छोटे एनक्लोजर में डाला गया है जिनको प्रॉपर ऑब्जर्वेशन की गई है, राइट। एक तो आपको ये पता होना चाहिए, अभी जंगल में वो लोग नहीं हैं, क्यूनो नेशनल पार्क में नहीं है, ठीक है। इनके मरने का क्या रीजन है? देखिए, सबका रीजन मरने का यहाँ पे अलग-अलग है। कुछ चीता के मरने का रीजन अभी तक हमें नहीं पता चला क्यों वो मरे, ठीक है। कुछ चीता, एक चीता तो जो है वो आपस में लड़ाई करने से ही मर गया था। ऐसा माना जाता है कि इंडिया के क्लाइमेट में हो सकता है कुछ ऐसे इंसेक्ट्स हों, कुछ ऐसे पैरासाइट्स हों जो अफ्रीका के एनवायरनमेंट में नहीं है और वो इंडिया में ही पाए जाते हैं, जिसके बारे में हमें नहीं पता है। और कुछ लोगों का ये मानना है कि जब चीताज के गले में जो रेडियो कॉलर है उसकी वजह से हो सकता है उनकी गर्दन पे कुछ घाव वगैरह वुंड हो गया हो और ये जो पैरासाइट्स हैं, इंसेक्ट्स हैं, उसके अंदर चले गए हों और उसकी वजह से क्या हुआ, इन्फेक्शन हो गया और उनकी डेथ हो गई। कुछ का ऐसा भी मानना है। एग्जैक्ट 100% एक्यूरेसी के साथ आप नहीं कह सकते हो। जो 4 बच्चे पैदा हुए थे, जिनमें से 3 बच्चों की डेथ किस, किस वजह से हुई? हीट वेव की वजह से हुई। वो मार्च का महीना चल रहा था। मार्च के महीने में जबरदस्ती एक फीमेल और एक मेल चीता को हम लोगों ने एक एनक्लोजर में रखा, जिसके बाद उन्होंने मेटिंग किया और बच्चे पैदा हुए। भैया पहली बात तो मार्च के बाद गर्मियां शुरू हो जा रही हैं, आपने उनकी मेटिंग जबरदस्ती क्यों करवाई? वो तो मरने ही थे हीट वेव की वजह से। नेचुरल जो प्रोसेस होता है चीता का मेट करने का, वो गर्मियों का सीजन नहीं होता है। ये भी सोचने वाली बात है। तो हम लोगों ने यहाँ पे स्ट्रेटेजी बड़ी गलत अपनाई। पिछली जो 3 चीता की डेथ हुई वो मानसून के दौरान हुई। एग्जैक्ट रीजन अब तक हमें नहीं पता है क्यों हुआ, जबकि मानसून के दौरान ऐसा यूजुअली होता नहीं है। तो 9 चीता की डेथ हो चुकी है अब तक, जिनमें 3 बेबी हैं और 6 यहाँ पे एडल्ट चीता हैं। क्या हम लोगों ने इतनी डेथ एक्सपेक्ट की थी? ऑफ कोर्स नहीं की थी। स्पेशली मानसून के टाइम पे तो हम लोगों ने बिल्कुल भी एक्सपेक्टेशन नहीं किया था चीता की डेथ होगी। इसका मतलब मानसून के दौरान हो सकता है कुछ ऐसा डिसीज आता हो जो यूजुअली साल भर में नहीं आता है। अभी उसके बारे में स्टडीज चल रही हैं। लेकिन यस, जंगल में जानवर रहेगा, डेथ तो होगी ही, कभी लड़ाई करने से, कभी प्यास से, कभी बीमारी से, इन्फेक्शन से, कुछ ना कुछ तो होगा ही।
हम लोगों ने कुछ डेथ ऑलरेडी एक्सपेक्टेशन किया था। गवर्नमेंट का कहना है कि हम लोगों ने एक्सपेक्ट किया था कि 15% जो है अडल्ट चीता की डेथ हो सकती है। छोटे बच्चों की डेथ जो है 50, 60, 70% तक भी हो सकती है, जो कि यूजुअली नेचुरल तौर पे होती है। बट जितनी डेथ हमारे यहाँ पे हो रही है उतना हम लोगों ने एक्सपेक्ट नहीं किया था। कुछ लीक जो रिपोर्ट हुई है उनका ये कहना है कि ये सरकार ने अपना जो डेटा है वो बाद में इंक्रीज किया है, अपना फैक्ट, ये वाला जो कंटेंट है। जब डेथ ज्यादा हो गई तो सरकार ने कहा कि देखो इतना तो हम लोगों ने एक्सपेक्ट किया था, जितना हम लोगों ने एक्सपेक्ट किया था वैसा ही हो रहा है, इसमें कुछ नया नहीं है, चीतास तो मरते रहते हैं एंड ऑल that. जबकि एक्चुअली रिपोर्ट ये कहते हैं कि ऐसा कुछ नहीं था, इतना ज्यादा एक्सपेक्टेशन नहीं किया था। सोचा होगा चलिए एक दो चीता की डेथ हो जाएगी, लेकिन यहाँ पे तो छह छह चीतास मर रहे हैं भाई, तीन तीन छोटे छोटे बेबी मर रहे हैं, और जो एक बेबी जो मर, मर रहा है मतलब बचा हुआ है उसकी मदर ने उसको रिजेक्ट कर दिया है, तो उसको आपको हैंड फीड करना पड़ रहा है। ये सारी चीजें यहाँ पे हो रही हैं। तो अभी what has been the impact of the project on the conservation of other endangered species. अब चीता जो है एक टॉप प्रेडेटर है। चीता के ऊपर हम लोगों ने इतना फोकस किया, इतना फंड उसके ऊपर हम लोगों ने लगाया, करोड़ों रुपया लगाया, उससे दूसरे प्रोजेक्ट के ऊपर फर्क पड़ रहा है, ऑफ कोर्स पड़ रहा है। जो हमारे पास ग्रेट इंडियन बस्टर्ड है, क्रिटिकल एंडेंजर्ड स्पीसीज है भैया, राजस्थान में पाया जाता है, आप देखिए इस पर गूगल पे पिक्चर वगैरह। ग्रेट इंडियन बस्टर्ड स्पीसीज को फंडिंग कम हो गया जिस दिन से प्रोजेक्ट चीता लॉन्च हुआ। एशियाटिक लायंस जो अभी गुजरात में पाए जाते हैं, उनको ट्रांसलोकेट करना था, कहाँ पे करना था? या तो राजस्थान में या मध्य प्रदेश में। क्योंकि प्रोजेक्ट चीता के ऊपर हम लोगों ने इतना फोकस कर दिया है तो ये ट्रांसलोकेशन भी नहीं हो पा रहा है। चीता को जब इंट्रोड्यूस किया गया तो एक आर्गुमेंट दिया गया था कि इससे हमारी ग्रासलैंड जो है वो प्रोटेक्ट होंगी, जो ओपन नेचुरल इकोसिस्टम है वो प्रोटेक्ट होगा। लेकिन क्या हो पा रहा है? ऑफ कोर्स नहीं हो पा रहा है। क्यों नहीं हो पा रहा है? क्योंकि चीताज ओपन में है ही नहीं। चीता तो बेचारे पिंजरे में रह रहे हैं, अगर ओपन में रहते तो शायद ग्रासलैंड प्रोटेक्ट भी हो जाती। तो ना तो हमारा वो पर्पस डिफीट हुआ, ऊपर से ग्रेट इंडियन बस्टर्ड को और एशियाटिक लायन को फंडिंग वैसे ही नहीं जा रही है, एग्जिस्टिंग स्पीसीज को वैसे ही डेंजर हो गया है। तो कहने मतलब यह है कि जितना हम लोगों ने अब तक उम्मीद किया था उतना अनफॉर्चुनेटली हम लोग उसमें सक्सेसफुल नहीं हुए हैं। लेकिन यस, जो गलतियां हम लोगों ने की हैं उससे हम लोग कुछ सीखेंगे। एक चीज जो अभी गवर्नमेंट ने यहाँ पे सीखी है, उनका ये कहना है कि क्यूनो नेशनल पार्क सफिशिएंट नहीं है, हमें और नेशनल पार्क के अंदर या दूसरी सेंचुरीज के अंदर चीता को इंट्रोड्यूस करना जरूरी है, खासकर कुछ ऐसे एरियाज में जहां पे मिनिमम 5000 स्क्वायर किलोमीटर का एरिया कवर होना चाहिए ताकि चीताज वहां पे फ्रीली ओपन घूम सकें। तो ये चीजें कुछ हम लोगों ने सीखी हैं। एक बात इन्होंने यहाँ पे सजेस्ट किया है कि भैया पैसे के ऊपर फोकस मत करिए। चीता जिस जंगल में आता है तो वहां पे जंगल में टाइगर सफारी जैसे हमारे यहाँ पे होती है तो ऐसे चीता सफारी भी होगी, तो टूरिस्ट का जो है वहां पे ज्यादा you know crowd बढ़ेगा, डेंजर होगा। तो फिलहाल आप पैसे के ऊपर फोकस मत कीजिए, टूरिज्म के ऊपर फोकस मत कीजिए, अगर करना ही है तो कंजर्वेशन के ऊपर फोकस कीजिए, जो कि इन्होंने यहाँ पे बताया है। तो वो थोड़ा सा आप जो है यहाँ पे पढ़ सकते हो।
चीता के बारे कुछ नहीं होगा, 5 मिनट लगेंगी, सिर्फ आपको एक रिवीजन करनी है, ऊपर ऊपर से आप इसको देख लीजिए। आ, शांति निकेतन को यूनेस्को वर्ल्ड हेरिटेज साइट के अंदर डाल दिया गया है, सबको बधाई हो। शांति निकेतन आपको बहुत अच्छे से पता है क्या है। आ, अगर आपने थोड़ा हिस्ट्री पढ़ा है, रविंद्रनाथ टैगोर जी के बारे में पढ़ा है, तो आपको बहुत अच्छे से पता होगा। शांति निकेतन एक जो है वेस्ट बंगाल के अंदर स्थित है। शांति निकेतन को टैगोर जी के द्वारा 1901 के अंदर एस्टेब्लिश किया गया था। इसको एस्टेब्लिश किया गया था एज अ वर्ल्ड यूनिवर्सिटी, इसलिए इसको विश्व भारती भी कहा जाता है। It was established, established in 1991 by the poet, uh, Tagore. Shanti Niketan was a residential school. एक हॉस्टल है, अभी भी काम करता है, बच्चे वहाँ पे हॉस्टल में रहते हैं। Uh, Center for the art based on the ancient Indian tradition. ये देखिए इंपॉर्टेंट पॉइंट है, पूछेगा आपसे एग्जाम में, which of the following statements are true about Shanti Niketan. उसमें वो एंशिएंट इंडियन ट्रेडिशन को रिप्लेस करेगा, क्या बोलेगा, मॉडर्न इंडियन ट्रेडिशन, और स्टूडेंट हो जाएंगे कंफ्यूज, उनको लगेगा अरे रविंद्रनाथ टैगोर जी तो मॉडर्न इंडिया की बात किया करते थे, तो मॉडर्न होना चाहिए, बट ऐसा नहीं है। Shanti Niketan is based on the ancient Indian traditions on the basis of unity of the humanity, ठीक है जी, transcending religion and the cultural boundaries. हर कल्चर के लोग यहाँ पे आए, शिक्षा ग्रहण करें, हॉस्टल में रहें और दुनिया को बेटर करें, ये इसका बेसिक पर्पस था, ठीक है जी। शांति निकेतन को ऑफिशियल तौर पे 1921 में एज अ यूनिवर्सिटी एस्टेब्लिश किया गया था। इसे आज भी विश्व भारती के नाम से हम लोग जानते हैं। कई नोबेल लॉरिएट भी यहाँ से निकले हैं, मजेदार बात यह है। तो एक तो आपको ये पता होना चाहिए। यूनेस्को वर्ल्ड हेरिटेज साइट, कुछ नीचे को आप मुझे कमेंट सेक्शन में बता सकते हो, लेटेस्ट एडिशन इंडिया में इस शांति निकेतन को छोड़ के कौन से रहे हैं, आपने अच्छे से पता ही है। वर्ल्ड हेरिटेज साइट को तीन कैटेगरी में हम लोग डिवाइड करते हैं, कल्चरल, नेचुरल और मिक्स्ड, ठीक है। इंडिया में जो है कंचनजंगो, कंचनजंगो जो है सिक्किम में है, कंचनजंगा जो है पीक भी है काफी बड़ा, सेकंड पीक है। वही इंडिया में only one and only mixed heritage, mixed world heritage site है, जो कि ऑलरेडी UPSC में यहां से क्वेश्चन आ चुका है 2015 में। तीन कैटेगरी होती हैं, कल्चरल, नेचुरल और मिक्स्ड। कल्चरल में क्या रहता है, जो हिस्टोरिकल बिल्डिंग्स होती हैं, राइट, आर्कियोलॉजिकल साइट्स होती हैं, टाउन्स होते हैं, स्कल्पचर्स होती हैं, पेंटिंग्स होती हैं, वो सब कल्चरल हेरिटेज में आती हैं। नेचुरल हेरिटेज में क्या होता है, ऑफ कोर्स इसके अंदर तो नेचर ही आएगा, राइट, हमारा एक different kind of ecosystem, mountains, वो सब यहाँ पे, जंगल वंगल वो सब यहाँ पे आता है। मिक्स के अंदर हम जो है बेसिकली नेचुरल और कल्चर दोनों का मिक्स करते हैं। कंचनजंगा इंडिया में ओनली मिक्स हेरिटेज साइट है, जो कि UPSC में क्वेश्चन आ चुका है, कई साल पहले आया था, दोबारा भी आ सकता है। अगर थोड़ी बहुत फैक्ट्स की बात करें, total number of world heritage site कितनी है जी, फोर्टी, फोर्टी है, फोर हंड्रेड है, ठीक है, जिनमें से थ्री ट्वेंटी।
कल्चरल हैं और 7 जो है वो यहाँ पे नेचुरल है। काजीरंगा नेशनल पार्क इंडिया की अगर बात करें, Manas, Western Ghat, Sundarban, Nanda Devi, Great Indian National Park Conservation Area, Keoladeo National Park, ये सब हमारे क्या है, नेचुरल वर्ल्ड हेरिटेज साइट है। इंडिया में Kanchenjunga is the only one जो कि मिक्स हेरिटेज साइट है। वर्ल्ड हेरिटेज साइट के बारे, बारे में बात करें इंडिया में तो Taj Mahal, Agra fort and Ajanta etcetera etcetera बहुत सारी हैं, आप उसकी लिस्ट देख सकते हो। लेटेस्ट एडिशन की बात करें तो हड़प्पा में जो धोलावीरा 2021 में आया था, ठीक है। ककातिया रुद्रशिवा जो टेम्पल है तेलंगाना के अंदर, वो हम लोगों ने ऐड किया था 2021 के अंदर। सबसे ज्यादा जो वर्ल्ड हेरिटेज साइट है वो पड़ती है आपके इटली के अंदर, देन चाइना, जर्मनी, फ्रांस और स्पेन। इंडिया का रैंक कौन सा है? 6th रैंक है इंडिया का वर्ल्ड हेरिटेज साइट में, वर्ल्ड में, राइट। तो इतना आपको आइडिया होना चाहिए। जो, अ, जो, जो डॉक्यूमेंट है बेसिकली जब शुरुआत हुई थी इसकी तो 1972 में शुरुआत हुई थी, राइट। अ, इनिशियली जो है, अ, इसको 20 कंट्रीज को द्वारा रेटिफाई किया गया था। अभी मोस्टली कंट्रीज जो है इसको रेटिफाई कर चुकी हैं। कमेंट सेक्शन में बताएँ, ऑलरेडी मैं आपको बता चुका हूँ प्रीवियस क्लासेस में कौन सी कंट्री है जो कि यूनेस्को वर्ल्ड हेरिटेज साइट से बाहर है, जो इसका पार्ट नहीं है। कमेंट सेक्शन में बताएंगे तो मजा आएगा। चलिए जी, UN should be prepared for the reform. मैं आपको सिर्फ हल्का सा आइडिया दूंगा क्योंकि ये टॉपिक हम लोग पहले बहुत डिटेल में डिस्कशन कर चुके हैं। इंडिया आपको अच्छे से पता है कि यूनाइटेड नेशन की परमानेंट मेंबरशिप के लिए हम लोग बहुत सालों से ट्राई कर रहे हैं, कम से कम पिछले 20-22 साल से ट्राई कर रहे हैं। तो टाइम टू टाइम आपको इस तरह की स्टेटमेंट देखने को मिलती है और टाइम टू टाइम ये टॉपिक करंट में आ जाता है। जब भी हमारे प्राइम मिनिस्टर, प्रेसिडेंट या फॉरेन मिनिस्टर कोई भी इस तरह की स्टेटमेंट देते हैं। अभी अभी जस्ट इंडिया जो है जी ट्वेंटी की प्रेसिडेंसी किया है हम लोगों ने, तो इंडिया ऑन वर्ल्ड प्लेटफॉर्म की बात करें तो एक अच्छा प्लेटफॉर्म पे हम लोगों का स्टेटस है। तो वहां पे हमारे जयशंकर जी ने बोला है कि देखिए भाई, जी ट्वेंटी तो ठीक है, जी ट्वेंटी जो है डेमोक्रेटिक वैल्यूज के ऊपर काम करता है, लेकिन जो यूनाइटेड नेशन है इसके अंदर रिफॉर्म करने की जरूरत है। यूनाइटेड नेशन की स्थापना आपको पता है वर्ल्ड वॉर टू के बाद में की गई थी, जहां पे ज्यादातर डोमिनेंस है वो यूरोप का है और अमेरिका का है। तो इसको भी डेमोक्रेटिक बनाना है और दुनिया के दूसरे देशों को साथ लेके आना है तो यूनाइटेड नेशन के रिफॉर्म की जरूरत है। यूनाइटेड नेशन के रिफॉर्म की जब हम लोग इंडिया बात करता है स्पेसिफिकली, हम लोग actually United Nation Security Council के रिफॉर्म पे फोकस होता है, जो जहां पे टॉप जो 5 परमानेंट मेंबर है हम उसकी मेंबरशिप चाहते हैं। यूएन का तो मेंबर हम लोग पहले से हैं ही, यूएनएससी का मेंबर नहीं है, जबकि इंडिया दुनिया का सबसे पॉपुलस कंट्री है, उसके बावजूद भी नहीं है भाई, होना चाहिए। तो यूनाइटेड नेशन सिक्योरिटी काउंसिल सबसे पावरफुल बॉडी होती है, ये इंटरनेशनल पीस और सिक्योरिटी की बात करता है। इसकी जो रिकमेंडेशन होती है जी, अगर किसी नए मेंबर को ऐड करना हो, किसी मेंबर को हटाना हो जनरल असेंबली को, तो वो यूनाइटेड नेशन सिक्योरिटी काउंसिल की रिकमेंडेशन पे ही होता है। इसकी रिकमेंडेशन यूनाइटेड नेशन सिक्योरिटी की अप्रूवल के बिना आप किसी भी कंट्री को यूएन के अंदर ऐड नहीं कर सकते हो। ये इतनी पावरफुल बॉडी होती है। इंडिया इसका पार्ट बनना चाहता है। जनरल काउंसिल के अंदर कोई भी प्रपोजल इन पाँच कंट्री की कंसेंसस के बिना नहीं जा सकता। तो यूनाइटेड नेशन सिक्योरिटी काउंसिल के अंदर टोटल पंद्रह लोग होते हैं, पंद्रह मतलब कंट्रीज होती हैं, जिसमें से पाँच परमानेंट होती हैं, दस नॉन परमानेंट होती हैं। इंडिया फिलहाल जो है वो नॉन परमानेंट मेंबर है, लेकिन ये जो पाँच कंट्री ऊपर वाली है ये वीटो एंजॉय करती है। मतलब अगर किसी की एक ने ना कह दिया, वीटो का मतलब क्या होता है? पावर टू से नो। अगर किसी ने कह दिया नहीं तो मतलब नहीं, उसके हाथ में इतनी बड़ी पावर होती है। चाहे पचास लोग हाँ बोलते रहें, लेकिन उस एक आदमी ने बोल दिया नहीं तो भैया नहीं, दैट इज वीटो पावर। तो ये इन पाँच कंट्री को मिली हुई है। इंडिया चाहता है कि हमें भी मिले, ठीक है। क्यों जरूरत है, मैंने आपको बता ही दिया। यूरोप और अमेरिका ओवर रिप्रेजेंट किए गए हैं, अफ्रीका को रिप्रेजेंट बिल्कुल भी नहीं किया गया, साउथ अमेरिका नो रिप्रेजेंटेशन, ज्यादातर यहाँ पे नॉर्थ कंट्री जो है वो प्रेजेंट है। यूके आप देख लीजिए, फ्रांस आप देख लीजिए, चाइना आप देख लीजिए, यूएसए आप देख लीजिए, राइट, तो रशिया आप देख लीजिए। तो नीचे अगर आप साउथ अमेरिका की बात करें, अगर आप एशिया की पॉपुलेशन के हिसाब से बात करें तो there is only one country which is China, representation नहीं है। दूसरी बात, अनडेमोक्रेटिक है, और जब कोई इंस्टीट्यूशन इतने लंबे समय से चल रहा होता है वो स्टैग्नेंट हो जाता है, करप्शन के केसेस भी वहां पर नजर आते हैं। इसलिए इसके अंदर रिफॉर्म्स वगैरह करने की रिक्वायरमेंट है। दुनिया की जो रियलिटी है वो चेंज हो चुकी है सेकंड वर्ल्ड वॉर के बाद। तो अगर आप अपने आप को समय के हिसाब से चेंज नहीं करोगे तो आप इररेलेवेंट हो जाओगे, ऑब्वियस सी बात है। चाहे आप एज ए पर्सन हो, एज एन इंस्टीट्यूशन हो, एज ए नेशन हो, एज ए कॉन्स्टिट्यूशन हो, एज ए रिलीजियस टेक्स्ट हो, you need to update yourself according to the changing times, otherwise you are going to stagnate, you are going to be irrelevant for the people at large. Yes, why does India want the permanent membership? हम लोगों ने ऑलरेडी बात कर लिया है। इंडिया एक तो सबसे बड़ा पॉपुलस कंट्री है, तो हमें वैसे भी होना चाहिए। हम एक लार्जेस्ट डेमोक्रेसी भी हैं, तो ऑफ कोर्स हमें होना चाहिए। इंडिया की इकोनॉमी जो है फिफ्थ लार्जेस्ट इकोनॉमी बन गई थी ऑलरेडी ट्वेंटी ट्वेंटी नाइन के अंदर, राइट, और बहुत जल्दी हम लोग टॉप थ्री के अंदर भी आ जाएँगे। तो as a economic power, as a population, as a democratic, India तो नेचुरली यहाँ पे आना होना चाहिए, सवाल ही नहीं उठना चाहिए इंडिया को ऐड करने के लिए। तो अब भाई दुनिया के हर सिक्स्थ पर्सन इंडियन पर्सन है यार, आप कैसे मना कर सकते हो? ये जरूरी है।
और क्योंकि ये जो रिफॉर्म्स नहीं हो रहे हैं इसी वजह से तो कभी एससीओ सामने आता है, कभी ब्रिक्स सामने आता है, कभी अलग-अलग ग्रुप्स बने हुए हैं। अगर यूएन अच्छे से काम कर रहा हो तो इसकी रिक्वायरमेंट ही ना होती, है ना। तो वो चीज़ है यहाँ पे। India is at the pivotal moment of the health care industry के बारे में बात कर रहे हैं। 110% यहाँ से UPSC के लिए क्वेश्चन बनता है, कहीं ना कहीं घुमा फिरा के हल्का फुल्का इंडिया की हेल्थ इंडस्ट्री के बारे में पहले भी सवाल आ चुका है, फ्यूचर में भी आएगा। आर्टिकल की शुरुआत जो है, जो है तारीफ से होती है और ऐसा बहुत कम <laughs> देखने को मिलता है जब The Hindu में कोई आर्टिकल आए और उसकी शुरुआत जो है तारीफ से हो। क्या कह रहे हैं कि इनका कहना है कि इंडिया पिछले कुछ सालों में एक जबरदस्त कंट्री के रूप में उभरा है, चाहे वो क्लाइमेट चेंज की बात हो, इलेक्ट्रिफिकेशन की बात हो, न्यू एज मैन्युफैक्चरिंग की बात हो, स्पेस की बात हो, आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस की बात हो, रोबोटिक्स की बात हो, आईटी सेक्टर की बात हो, फार्मास्यूटिकल हो, इंडिया इन एरियाज में बहुत अच्छा काम कर रहा है, इसमें कोई डाउट नहीं है। और फ्यूचर में डेफिनेटली और ज़्यादा हम लोग बढ़ेंगे। जहाँ तक प्रेसिडेंसी की बात है, अब काफ़ी सक्सेसफुल प्रेसिडेंसी रही हमारी, ज़बरदस्त। इंडिया की जो इंटरनेशनल स्टैंडिंग है वो इम्प्रूव हुई है। लेकिन इतना कुछ होने के बावजूद भी अभी भी हमारे देश में, देखिए ऊपर इन्होंने तारीफ किया, लेकिन नीचे इन्होंने वही शुरुआत हो गई। इंडिया ने इतना अच्छा काम किया बहुत सारी जगह पे, बट आज भी इंडिया को वर्ल्ड की डायबिटिक कैपिटल कहा जाता है। हाइपरटेंशन के लाखों करोड़ों जो है मरीज इंडिया में है। यंग, यंग लोग जो है हार्ट अटैक से डेथ हो रही है। कैंसर बहुत कॉमन हो गया है, रेस्पिरेटरी डिसीज, डिप्रेशन, आप नाम लीजिए, health issues. India is the youngest country, उसके बावजूद भी जो डिसीज की बात करें सबसे ज्यादा हमारे यहाँ पे है। इसलिए हेल्थ सेक्टर में काम करना जरूरी है। लेकिन क्या हम लोगों ने काम नहीं किया? ऑफ कोर्स हम लोगों ने काफी काम किया है, हेल्थ सेक्टर में भी काफी काम किया है, लेकिन थोड़ा इंप्रूवमेंट अभी भी जरूरी है। चाहे आप इन्फेंट मोर्टेलिटी की बात करिए, मैटरनल मोर्टेलिटी की बात करिए, लाइफ एक्सपेक्टेंसी की बात करिए, 70 साल के आसपास मतलब जा रही है, 70 से ज्यादा प्लस ही हो गई है कई जगह पे, तो इंप्रूवमेंट तो बहुत है। अगर आप एमवीटी की बात करें, मेडिकल वैल्यू टूरिज्म, पूरे दुनिया भर से लोग इंडिया में मेडिकल ट्रीटमेंट लेने के लिए आते हैं, चाहे ऑन्कोलॉजी हो, ऑर्थोपेडिक हो, रोबोटिक सर्जरी हो, अरे अमेरिका तक से लोग इंडिया में आ रहे हैं, मिडल ईस्ट से लोग इंडिया में आ रहे हैं, इवन छोड़िए पाकिस्तान से लोग इंडिया में आ रहे हैं, बांग्लादेश, हर तरह से लोग इंडिया में मेडिसिन की जो है वो इंडिया में सर्विसेज लेने आते हैं। चाहे वो प्रोटीन बीम थेरेपी हो कैंसर के लिए, इंडिया में आपको मिलेगा। कैंसर ट्रीटमेंट के लिए तो ऑलरेडी हम लोग रीजनल लीडर बन चुके हैं। सब जगह से हमारे यहाँ पे आते हैं। क्यों? क्योंकि हमारे यहाँ पे कॉस्ट इफेक्टिव केयर है। अमेरिका से 1/10 रेट पे हम उनको, आप उन, उनसे बेटर सर्विस आपको दे देते हैं। खास पर रोबोटिक वाले फील्ड में हम लोगों ने बहुत इंप्रूवमेंट किया है। वर्ल्ड क्लास रोबोटिक सर्जरी हमारे यहाँ पे बहुत सारे हॉस्पिटल में आपको मिल जाएगी।
एकदम एग्जैक्ट प्रिसीजन के साथ वर्ल्ड क्लास डॉक्टर्स आपको यहाँ पे देखने को मिलेंगे। इससे क्या बेनिफिट हो रहा है? एक तो इससे एम्प्लॉयमेंट जनरेट हो रही है ऑफ कोर्स हमारे मेडिकल इंडस्ट्री में, और हमारे क्या फॉरेन एक्सचेंज रिजर्व भी तो मिल रहा है ना भाई। अब सऊदी अरेबिया से कोई इंडिया में आएगा या अमेरिका से आएगा, ब्रिटेन से आएगा, तो वो पैसा लेके आएगा ना, डॉलर लेके आएगा, तो वो भी हमारे यहाँ पे बढ़ रहा है। लेकिन क्या इसको हम लोग और आगे लेके जा सकते हैं? ऑफ कोर्स कोई भी सिस्टम परफेक्ट नहीं होता, हमेशा इंप्रूवमेंट के चांसेस होते हैं, यहाँ पे भी है। इनका कहना है कि पब्लिक प्राइवेट पार्टनरशिप करिए। क्या होगा इससे? इससे एक तो पैसे की कमी नहीं होगी, मेडिकल टूरिज्म बढ़ेगा, इंफ्रास्ट्रक्चर के अंदर इन्वेस्टमेंट बढ़ेगा, इनोवेशन बढ़ेगा। आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस तो आजकल हर चीज के अंदर यूज हो रही है, और इंडिया ऑलरेडी आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस को अपने मेडिकल सर्विसेज में यूज काफी अच्छे से कर भी रहा है, लेकिन और ज्यादा कर सकते हैं। कैसे कर सकते हैं भैया? हमारे देश में यंग लोग हैं, टैलेंटेड साइंटिस्ट हैं, इंजीनियर्स हैं, हेल्थ केयर प्रोफेशनल्स हैं। अगर इनकी जो एग्जिस्टिंग नॉलेज है उसको अगर आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस के साथ मर्ज कर देंगे तो भैया सोने पे सुहागा ही हो जाना है। क्योंकि आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस से जो आपकी डिलीवरी सर्विस होती है एकदम एक्यूरेट हो जाती है, एफिशिएंट हो जाती है, और ज़्यादा बेटर पेशेंट आउटकम आएगा, फास्टर ट्रीटमेंट आप कर सकते हो। यस, जैसे कोविड आया, अगर फ्यूचर में इस तरह के पेंडेमिक आते हैं, जैसे इस बार जो है वो अभी, अ, जो है, अ, नीपा वायरस चल रहा है, अ, केरला के अंदर, इस तरह के आउटब्रेक में बेटर तरीके से डील कर सकता है आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस, क्योंकि बहुत सारा डेटा को प्रोसेस करना पड़ता है जो कि इंसानों के बस की बात नहीं है, लेकिन मशीनें कर सकती हैं। ये सब जो है हम लोग करें, रिसर्च डेवलपमेंट के अंदर इन्वेस्ट करें, कोलैबोरेशंस करें और एक बेटर इकोसिस्टम डेवलप करें। आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस के ऊपर ही फोकस किया गया है। एग्जाम में आपके पास आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस को लेके क्वेश्चन आ सकता है। क्वेश्चन क्या बनेगा? क्वेश्चन सिंपल बनता है, क्वेश्चन कोई लंबा चौड़ा क्वेश्चन नहीं बनता है। क्वेश्चन आपसे क्या पूछेगा वो? ऐसे ही पूछेगा क्वेश्चन वो आपसे। क्या पूछेगा जी? ये discuss the importance and challenges of integrating artificial intelligence in Indian medical या फिर हेल्थ सर्विसेज। 150 वर्ड्स, 10 मार्क्स। ऐसा क्वेश्चन आता है, बिल्कुल सिंपल साधारण सा। Discuss the importance and the challenges of integrating artificial intelligence in Indian medical और the health system. That's it, 150 word. इसका 70% 60% कंटेंट तो आपको ऊपर से ही मिल जाएगा। अगर आप डीएनए देखते रहेंगे टाइम टू टाइम, न्यूज़पेपर पढ़ते रहेंगे, तो बाकी का कंटेंट आपको वहां से मिल जाएगा। बढ़िया सा क्वेश्चन मिलेगा, सिंपल सा, आप उसको आंसर आराम से कर सकते हो। तो ये इस तरह से जो है न्यूज़पेपर आपके लिए इंपॉर्टेंट होता है। न्यूज़पेपर को पढ़िए, कभी मत छोड़िए। इसकी इंपॉर्टेंस आपको मैंने आज बता ही दी। ठीक है जी, चलिए तो आज के लिए इतना ही है। Thank you very much, all the best, जय हिंद।